कोरोना वायरस और ओमिक्रॉन के बढ़ते हुए केसों को देखते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अपील की है कि यूपी में रैलियों पर रोक लगनी चाहिए। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने कहा है कि सरकार को यूपी विधानसभा चुनाव को भी कुछ समय टालने पर विचार करना चाहिए। कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए हाईकोर्ट की तरफ से ये टिप्पणी की गई है। दरअसल जस्टिस शेखर कुमार यादव की एकल बेंच में जमानत याचिका पर सुनवाई चल रही थी। इस दौरान कोर्ट में भीड़ को देखते हुए जज ने PMModi से ये अपील की। हाईकोर्ट ने कहा कि PMModi और चुनाव आयुक्त प्रदेश में चुनावी रैलियों और सभाओं पर रोक के लिए कड़े कदम उठाए। कोर्ट ने कहा, राजनीतिक पार्टियों से कहा जाए कि वो चुनाव प्रचार टीवी और समाचार पत्रों के माध्यम से करें। कोर्ट ने कहा कि प्रधानमंत्री चुनाव टालने पर भी विचार करें, क्योंकि जान है तो जहान है। बेंच ने कोरोना वैक्सीनेशन अभियान के लिए भी PMModi की तारीफ की। कोर्ट ने कहा अपने आदेश में कि हमारे देश के प्रधानमंत्री, जिन्होंने भारत जैसे विशाल जनसंख्या वाले देश में फ्री वैक्सीनेशन अभियान चलाया है, वो एक बहुत ही प्रशंसनीय काम है। कोर्ट इसकी प्रशंसा करता है। साथ ही कोर्ट ये भी अपील करती है कि स्थिति को देखते हुए कड़े कदम उठाते हुए रैलियों और सभाओं और चुनाव को रोकने और टालने के बारे में भी विचार किया जाए, क्योंकि जान है तो जहान है। तो ऐसे में UttarPradesh में अब विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक आते जा रहे हैं, लेकिन जिस तरह से कोरोना और ओमिक्रॉन का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है, उसको देखते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से ये कहा गया है कि चुनाव टालने पर विचार किया जाए, साथ ही रैलियों पर रोक लगाई जाए।